Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सबका aim with rv परिवार पे। आज हम EVs के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं जो आने वाली UPTET एग्जाम के लिए बेहद यूजफुल होंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। आज का पहला प्रश्न है कि वर्ष उन्नीस सौ चौरासी की भोपाल गैस त्रासदी में से किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी? तो जो उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी हुई थी उसमें कौन सी गैस ने भूमिका निभाई थी? यहाँ पर मिथाइल आइसोसाइनाइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन है या कार्बन मोनोऑक्साइड है। यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? ए ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, मिथाइल आइसोसाइनाइड, जिसे हम लोग एम आई सी, क्या एम आई सी गैस के नाम से भी जानते हैं। शॉर्टकट नेम क्या कहते हैं? एम आई सी यानी मिथाइल आइसोसाइनाइड। चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि मिनीमाता, मिनीमाता रोग ऐसी मछली खाने से होता है जिसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। देखो इस ये प्रश्न जो आपको दिख रहा है बेहद आसान प्रश्न है, सबको पता है, इसका आंसर सबको पता है, मुझे पता है इसका आंसर सबको पता है क्या, पारा। बच्चे बच्चे को पता है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, पारा। लेकिन जब यह प्रश्न आता है, जब यह प्रश्न पूछा जाता है तो कंफ्यूजन सबसे बड़ी क्या होती है, वो दे देगा मिनीमाता रोग, मिनीमाता रोग होता है पारा की अधिकता से या पारा की कमी से। अब कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। प्रश्न दे देगा कि पारा की अधिकता के कारण होता है कि पारा की कमी के कारण होता है, तो आपको ध्यान रखना है पारा की अधिकता, क्या पारा की अधिकता से यह रोग हो जाता है। मछलियों में जब पारा की अधिकता हो जाती है तब हमें कौन सा रोग हो जाता है, मिनीमाता रोग हो जाता है। बात कर लेंगे आर्सेनिक की, यह के कौन सा हो जाता है, तो यहाँ पर ब्लैक फुट नाम बीमारी जो हो जाती है वो आर्सेनिक से हो जाती है। और कैडमियम की बात करेंगे तो इटाई इटाई रोग जो हो जाता है वह कैडमियम की कमी से हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट हो जाएगा। बी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तीन पे। तीसरा प्रश्न कह रहा है कि लवण जो जल को अवशोषण करता है कहलाता है। भैया अवशोषण का मतलब क्या होता है? गांव में आपने सोचा होगा कि अवशोषण का मतलब होता है सोखना। क्या होता है, कहेंगे भैया पानी सब सोख गया है ना, सोख, इसका मतलब क्या होता है, सोखना। तो यहाँ से आप देखोगे हाइग्रोस्कोप, कनेक्ट कर लीजिएगा, सोख स्कोप, सोख स्कोप, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, हाइग्रोसोप, हाइग्रोस्कोप है ना। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट हो जाएगा, हाइग्रोस्कोप कहते हैं। क्या कहेंगे, ज, ज, लवण जो जल को अवशोषित करता है उसे हम क्या कहेंगे, हाइग्रोसोप, हाइग्रोसोप। ए ऑप्शन हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर है। चलो आगे देख लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। कह रहा है विश्व उष्मायन, उष्मायन का मतलब क्या होता है, वायु प्रदूषण। इसको हम दूसरे नाम से उष्मा, वायु में जो उष्मा का, उष्मा की जो हो जाती है, प्रदूषित हो जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उष्मायन कहते हैं। तो यह होता है वाहनों से निकली गैस के कारण होता है, पेड़ पौधों से ये तो होगा नहीं, भट्टियों से निकली यहाँ भी हो सकता है, और रसोई गैस से भी निकल हो सकता है। लेकिन आपने देखा सबसे ज़्यादा जो, अ, वायु प्रदूषण होगा वो कहाँ से होगा, यह वायु वाहनों से निकली गैसों से होता है। कहाँ से, वाहनों से निकली जो गैसें होती हैं वहाँ से सर्वाधिक होता है। तो ए ऑप्शन हमारा क्या हो गया, सबसे स्ट्रांग आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे। अगला कह रहा है कि धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है।
धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? बिटुमिनियस, बॉक्साइड, मेटालाइड या ऑक्साइड। तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्या ऑप्शन डी हमारा करेक्ट होगा? धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? तो अयस्कों को कहा जाता है। किसे? अयस्कों को। आगे बढ़ें, चलो आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सूर्य की हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? जब सूर्य की हानिकारक किरणें आती हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, पराबैंगनी किरणें, सूर्य की जो पराबैंगनी किरणें निकलती हैं ये पृथ्वी तक जो ना पहुंचने पाए, इससे हमारी कौन ऐसी कौन सा स्तर है जो हमें सुरक्षा प्रदान करता है? आयन मंडल है, ओजोन स्तर है, क्षोभ मंडल है या चुंबक मंडल है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्या? ओजोन स्तर, ओजोन क्षरण जो होता है, ओजोन ये कहाँ पाया जाएगा? है समताप मंडल में। कहाँ पे? समताप मंडल में पाया जाता है। ओजोन परत कहाँ पाई जाएगी? तो समताप मंडल में पाई जाती है, जो कि सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को हमारे शरीर से रक्षा करती है। क्लियर है? चलो आगे बढ़ें प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात में हम आपको एक चीज़ बताएं, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत? आहूत मतलब बुलाना, आहूत मतलब क्या होगा? बुलाना। ये प्रश्न आसान है, इसको और भी आसानी से कैसे आप याद कर सकते हो। जैसे देखो ये आप हो, ये आपकी बड़ी दीदी है, है ना, तो बड़ी दीदी का काम क्या रहता है? बुलाना। इनका काम क्या है? ये तो बुलाएंगी, लेकिन आपकी पिटाई कौन करेगा? आपकी पिटाई कौन करने वाला है? मम्मी जी। आपकी पिटाई कौन करेगा? मम्मी जी। तो ये जो ये बुलाने का काम कौन कर रहा है? राज्यसभा और लोकसभा। और पिटाई कौन करेगा? मम्मी जी। सेम यहाँ भी होगा, क्या होगा? जो इसकी संयुक्त बैठक जो बुलाएगा कौन, आहूत कौन करेगा? तो आपने कहा राष्ट्रपति। और इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? तो आपने कहा लोकसभा अध्यक्ष। अध्यक्षता कौन करेगा? तो आप कहोगे लोकसभा अध्यक्ष, है ना। यदि लोकसभा और राज्यसभा की अध्यक्षता पूछा जाएगा तो आप लगाओगे बी ऑप्शन, लोकसभा के अध्यक्ष करेंगे। और इसको आहूत कौन करता है? आहूत की बात की गई है तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रपति। क्लियर है? राष्ट्रपति। चलो आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध है। देखो यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखिए, तिहत्तरवें और चौहत्तरवें ये दो भाई हैं, तिहत्तरवें चौहत्तरवें। तो सबसे पहला कौन आया? तिहत्तर। और तिहत्तर जो सबसे पहले आए थे तो सबसे पहले कहाँ जाओगे? गांव में, है ना। ग्रामीण, गांव शहर, शहर गांव नहीं बोलता, क्या बोलते हैं? अपने गांव शहर। तो गांव जो होगा वो तिहत्तरवें में आएगा, चौहत्तर उसके बाद कौन आता है? शहर आता है। चौहत्तरवें नंबर पे क्या आएगा? शहर आएगा। तो हम किसे यहाँ पर कौन पूछा गया है? तो चौहत्तरवां पूछा गया है, यानी बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध किससे है? तो आप कहोगे शहरी स्थानीय स्वशासन से। और तिहत्तरवें की बात कर लेते तो कहाँ हो जाता? तो ये ग्रामीण से हो जाता। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन करेक्ट हो जाएगा? बी हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, चलो आगे बढ़ चलते हैं। कह रहा है भारतीय गेंडा, भारतीय गेंडा संरक्षित है कार्बेट नेशनल पार्क में, काजीरंगा नेशनल पार्क में, बांदी नेशनल पार्क में और या गिर नेशनल पार्क में। तो भैया कार्बेट नेशनल पार्क जो है क्या बोला जाता है? Corbett national park, Jim Corbett national park ये कहाँ पे स्थित है? तो आपका उत्तर आएगा उत्तराखंड में। कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड स्थित में। बात करेंगे काजीरंगा में, तो यह कहाँ पर स्थित है? तो आप कहोगे असम में। कहाँ पे स्थित है भैया? असम में स्थित है। बांदीपुर कहाँ है? तो आपकी बंदी बहुत नाटक करती है। क्या बंदी बहुत नाटक करती है? तो आप कहोगे कर्नाटक में। बंदी तो नाटक करती है आपकी, तो क्या हो जाएगा? कर्नाटक में। और गिर से क्या हो जाएगा? गुजरात हो जाएगा। गिर से क्या कनेक्ट कर लोगे? गुजरात। ये आपको चारों जो हैं नेशनल पार्क आप कहाँ स्थित हैं ये आपको पता। भारतीय गेंडा जो होगा वो एक सींग वाला गेंडा कहाँ पे स्थित है? तो यह स्थित है भैया काजीरंगा नेशनल पार्क, जो कि कहाँ पे स्थित है? असम राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन बी के साथ में जिस बच्चे ने लिया है उसका आंसर एकदम क्या होने वाला है? करेक्ट होने वाला है। हम आगे बढ़ चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। कह रहा है कि शोला घास स्थल कहाँ पाए जाते हैं? शोला घास स्थल कहाँ पाए जाते हैं? तो यह पाए जाते हैं पश्चिमी घाट पे, यानी ए हमारा आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह कह रहा है कि पुष्कर मेला, क्या कहा गया है? पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? बहुत ही फेमस मेला है पुष्कर मेला। पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? उदयपुर, जयपुर, जोधपुर या अजमेर में? तो पुष्कर मेला अजमेर में लगाया जाता है। अजमेर कहाँ है? तो आपका उत्तर आएगा राजस्थान में। कहाँ है? राजस्थान। तो राजस्थान के अजमेर जिले में जो कि पुष्कर मेला का आयोजन किया जाता है। आगे बढ़ें, चलो आगे बढ़ लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। गंगा नदी कहाँ से निकलती है? ये तो बहुत आसान प्रश्न है, है ना, वेरी इजी प्रश्न है कि गंगा नदी कहाँ, सबको पता है गंगा नदी गंगोत्री से निकलती है। कहाँ से निकलती है? गंगोत्री से निकलती है, यानी सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। बेहद आसान प्रश्न था। आगे बढ़ें, चलो कह रहा है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी है जो मुख्य रूप से प्रदूषण का मापन करती है? प्रदूषण का मापन कौन सी कर, कौन सी एजेंसी करती है? तो प्रदूषण का मापन कौन करेगा? प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। कौन करेगा? प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड करेगा, यानी बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, चलो आगे देख लेंगे। अगला कह रहा है कि एक मार्ग का संबंध है, एक मार्ग का संबंध किससे होता है? उत्पादन से, संसाधन से, पैकेजिंग से, गुणवत्ता से। तो यह किससे हो जाएगा? गुणवत्ता से हो जाएगा। ऑप्शन ए के साथ में जाना एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, आगे कह रहा है कि घास भूमि क्षेत्र, घास भूमि क्षेत्र की परितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर का, सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता कौन होता है? तो सबसे उच्च स्तर का जो उपभोक्ता होता है वह होता है मांसाहारी। क्या होता है? मांसाहारी होता है। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे चलो अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न है कि समुद्र जलीय परिस्थिति तंत्र के ऊपरी भाग में होता है। ऊपरी भाग में भैया क्या होता है? ऊपरी भाग में, तो ऊपरी भाग में क्या होगा? आपका आंसर क्या होगा? प्लावक निकटक, प्लावक निकटक दोनों या बेंथोन, कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होने वाला है? यहाँ पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? बिल्कुल बिल्कुल आपने सही बताया, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ए ऑप्शन के साथ में जो भी गया है उसका आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कमेंट आप करते रहिएगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। एक पारिस्थितिकी तंत्र में इसमें से क्या एक मार्ग दिखता है? एक पारिस्थितिक तंत्र में इसमें से एक मार्ग दिखता है, क्या दिखता है? मुक्त ऊर्जा। क्या दिखता है? मुक्त ऊर्जा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, चलो भोपाल गैस के दौरान निकलने वाली गैस थी, ये तो रिपीट क्वेश्चन हो गया ना, वही क्वेश्चन लगभग वही क्वेश्चन घुमा करके पूछा गया था। उसमें पहले उन्होंने सन दे दिया था उन्नीस सौ चौरासी, यहाँ पर उन्होंने सन नहीं दिया, बोल दिया कि भोपाल गैस के दौरान निकलने वाली गैस कौन सी थी, तो सबको पता है कौन सी है, कौन सी है? मिथाइल आइसोसाइनाइड, यानी डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ जाए, चलो बीसवां प्रश्न है, खाद्य श्रृंखला जिसमें सूक्ष्म जीवी प्राथमिक उत्पादों द्वारा निर्मित भोजन को विघटित करते हैं वह है। भोजन को विघटित कौन करता है? भोजन को विघटित करने का काम यह कौन करेगा? यह करेगा टेटाडाइट्स खाद्य श्रृंखला, यानी बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, अगला प्रश्न है कि मिट्टी की उर्वरकता को इसकी कौन सी क्षमता से मापा जाता है? कि मिट्टी की उर्वरकता अच्छी है या बुरी है, किस क्षमता से इसको हम लोग मापते हैं? तो यह मापा जाता है भैया जीवन काल की को, जीवन काल को प्रोत्साहन देने की क्षमता, यानी डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट होगा। नदी का पानी जमा करता है क्या? बलुई मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी या रेतीली मिट्टी। तो जल से आएगा, नदी में पानी है, पानी को क्या बोलते हैं, जल बोलते हैं, तो जल से कौन सी हो जाएगी, जलोढ़ मिट्टी, यानी बी ऑप्शन हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया, है ना। इसको तो हम ऐसे ही कनेक्ट कर लेंगे। आगे बढ़ें, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन मरुस्थलीकरण का मुख्य कारक है? मरुस्थलीकरण यानी मरुस्थल क्यों हो जाते हैं? तो मरुस्थल क्यों हो जाएंगे? जब अत्यधिक क्या होगी, चराई होगी, जबकि हमारे अपने खेतों में जब हम जानवर अच्छे चर चरेंगे तो वहाँ से जो होगी मृदा आपकी, मृदा का क्षरण हो जाएगा, तो वहाँ से क्या हो जाती है, मरुस्थल बनने की जो प्रक्रिया होती है वह सर्वाधिक तेज हो जाती है, यानी ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, अत्यधिक चराई के कारण हो जाती है, है ना। चलो आगे बढ़ लेंगे। कह रहा है कि केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान कहाँ स्थित है? तो यह कहाँ स्थित है? यह स्थित है जोधपुर में, यानी ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, आगे बढ़ेंगे अगले तीसवें प्रश्न पे, और तीसवां प्रश्न कह रहा है कि वियना समझौता कब हुआ था? तो वियना समझौता हुआ था उन्नीस सौ पचासी ईस्वी को। ऑप्शन ए जो होगा हमारा क्या करेक्ट हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और एक लाइक जरूर करिएगा। मिलेंगे कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।